Hello dear students, welcome to TheXcellent Mentors. आज हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं ICSE board class 10th के chemistry का पेपर, जो कि CISCE ने अपने साइट पर एज अ सैंपल पेपर या SpecimenPaper के फॉर्म में अपलोड किया है। तो हम लोग इस पेपर को आज देखेंगे कि किस लेवल का पेपर है और वास्तव में बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल पेपर है। और सॉल्व करते हुए ये पता चला कि अगर कोई भी बच्चा बहुत ध्यान से एक एक चीज़ों को, एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करता हुआ नहीं चलेगा तो ऐसे पेपर्स को हैंडल कर पाना बड़ा मुश्किल होगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की जर्नी और स्टार्ट करते हैं। ये आपका पेपर है, उम्मीद है आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर सेक्शन ए है, इसमें आपको क्या करने हैं, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, choose the correct answer to question from the given option, यानी ऑप्शन में आपको कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, उसमें कुछ ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, an aqueous solution of copper sulphate turns colourless on electrolysis, which of the following could be electrodes? Anode copper, cathode copper, anode platinum, cathode copper, anode copper, cathode platinum. कह रहा है कि भाई एक बात यहां पे समझिएगा, एक इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस चल रहा है। कह रहा है इसमें एक इलेक्ट्रोड इधर लगाया गया है, एक इलेक्ट्रोड इधर लगाया गया है और यहां पर बैटरी को कनेक्ट कर दिया गया है। उसके बाद यहां पर क्या भर दिया गया है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन। कह रहा है कि इन दोनों इलेक्ट्रोड में, ये दोनों इलेक्ट्रोड हम किस चीज का ले लें कि ये जो सॉल्यूशन है ये टर्न हो जाए कलरलेस में, बिकम्स कलरलेस, बिकम्स कलरलेस। तो भाई देखो यहां पर जो सॉल्यूशन है वो क्या है, CuSO4। Solution किसका है, CuSO4 यानी कॉपर सल्फेट। और इसका कलर कैसा होता है, ब्लू। दिमाग ये लगाइए किसकी वजह से होता है, Cu2+ ion की वजह से। अगर इस सॉल्यूशन में बेटा Cu2+ ion खत्म हो जाए, यानी Cu2+ ion जो इसमें प्रेजेंट है वो फिनिश हो जाए, तो इसका कलर ब्लू से कलरलेस हो जाएगा। अब होता क्या है, अगर मैं इस कैथोड को कॉपर का लेता हूं, इस कैथोड को अगर मैं कॉपर का लेता हूं तो यहां पर जो सोल्यूशन है इसमें जो C U two plus ion है ये भागता है कहां पर, कैथोड पर, और जा करके लिबरेट हो जाता है, यानी चिपकने लगता है इसके किनारे किनारे, जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग में आपने देखा होगा। और इस जगह पर आपके बुक में एक्टिव इलेक्ट्रोड यानी कॉपर को लिया गया था, जो कि क्या करता था, C U two plus ion की जो कमी होती थी सोल्यूशन में वो यहाँ पर लिबरेट कर देता था, यानी जितनी C U two plus ion यहाँ से यहाँ कैथोड पे जाके चिपकते थे उतने C U two plus ion anode से निकल करके इस सोल्यूशन में आ जाते थे। लेकिन अगर हम एनोड को कॉपर का ना रख करके किसी और का रख दें, कॉपर का ना बनाएं, किसी और चीज का एनोड बना लें, तब क्या होगा? तब ये कॉपर आयन इसको नहीं, ये सोल्यूशन में C U two plus ion नहीं दे पाएगा, और जो यहाँ पे C U two plus ion है वो यहाँ जाके चिपक जाएंगे। तो धीरे धीरे आपका सोल्यूशन से C U two plus ion की क्या होने लगेगी, कमी होने लगेगी। और जब C U two plus ion की कमी होने लगेगी तो आपका जो सोल्यूशन है वो क्या हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा। क्लियर है? तो इसलिए हमें इसको कॉपर का ना रख करके किसी और का रखना पड़ेगा, और ऑप्शन में हमारे पास है प्लेटिनम। तो एनोड हो जाएगा प्लेटिनम का और कैथोड हो जाएगा कॉपर का, यानी आपका only Q is the correct option. Q is the correct option, यानी सिर्फ Q आपका सही होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a compound P is heated in a test tube with sodium hydroxide solution. A red litmus paper held at the mouth of test tube turns blue. अब देखो, रेड लिटमस ब्लू में कन्वर्ट कब होता है? जब कोई बेसिक रेडिकल आकर के लिटमस पर अटैक करता है, यानी जब कोई बेसिक रेडिकल आएगा और लिटमस के पास पहुंचेगा तो रेड लिटमस ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। तो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट होने के लिए एक बेसिक आयन चाहिए। तो बेसिक आयन हमारा क्या होता है? अमोनिया, यानी N H four plus ion की वजह से ये क्या हो जाएगा? बेसिक हो जाएगा, यानी रेड ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। Atomic masses of sulphur, oxygen and helium are approximately 32, 16, 4 respectively. कह रहा है which of the following statement regarding the number of atom in 32 gram of sulphur, 16 gram of oxygen, 4 gram of helium. देखो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले ध्यान दीजिए। जब भी आप किसी भी एलिमेंट का जो एटॉमिक मास होता है और उतने ही ग्राम उसको लेते हैं, जैसे आपने ऑक्सीजन का एटॉमिक, ऑक्सीजन का जो एटॉमिक मास है वो है 16, तो अगर आपने 16 ग्राम ऑक्सीजन लिया तो ये होगा, कहलाएगा 1 मोल। एक मोल क्या होगा? 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन, 1 मोल। और उसके बाद अगर आपने 32 ग्राम ऑफ सल्फर लिया, ये भी क्या कहलाएगा? 1 मोल।
और अगर आपने 4 ग्राम हीलियम लिया, 4 ग्राम ऑफ हीलियम लिया, ये भी कहलाएगा 1 मोल। भाई किसी का भी अगर एक मोल लिया तो उसके पास 1 mole is equals to six into ten to power twenty three atoms. मतलब अगर किसी का भी एक मोल लिया तो उसके पास नंबर ऑफ एटम इतने ही होंगे। अब क्या कह रहा है, 16 gram of oxygen contains 4 time the number of atoms 4 gram of helium. ना, गलत है भाई, 4 ग्राम हीलियम के पास भी उतने ही एटम है जितना 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन, क्योंकि 16 ग्राम ऑक्सीजन लिया तो भी उसका एक मोल है और 4 ग्राम हीलियम लिया तो भी एक मोल है, और एक मोल में नंबर ऑफ एटम तो six into ten to power twenty three ही होना है ना। किसी का भी, किसी भी सब्सटेंस का अगर आप एक मोल लेते हो तो उसके पास नंबर ऑफ एटम क्या होगा, six into ten to power twenty three. तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है। 16 gram of oxygen contains half of the number of sulphur, ये भी गलत है भाई। 16 ग्राम जो ऑक्सीजन है उसके पास नंबर ऑफ एटम्स 32 ग्राम सल्फर से आधा है, गलत है। तो यहाँ नीदर पी नॉर क्यू, यानी दोनों ही गलत है, तो इसलिए डी ऑप्शन यहां पर सही होगा। ठीक है। Ammonia gas is passed through quick lime and then collected in jar. Red and blue litmus paper are placed in the jar. W X Y Z are the four observations. Which of the above observation correctly shows the reaction of litmus paper to ammonia? देखो कह रहा है अमोनिया गैस क्या किया जाता है, क्विक लाइम में पास किया जाता है। क्विक लाइम मतलब C A O, and then collected in jar. तो भाई अमोनिया गैस को जब आप when ammonia gas, ammonia gas passes through, passes through C A O, quick lime से पास किया जाएगा तो ये हो जाएगा डिहाइड्रेटेड, डिहाइड्रेटेड। और जब डिहाइड्रेटेड हो जाएगा तो भाई ये एक टाइप का बेसिक सोल्यूशन देखो बनाएगा, तो जो तुम्हारा रेड लिटमस होगा वो ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा और ब्लू तो रिमेन्स ब्लू रहेगा। तो यहाँ पे डब्लू वाला सही है, तो इसका मतलब ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। ठीक है, जब NH3 को CaO से पास किया जाता है तो NH3 डिहाइड्रेटेड हो जाता है, यानी अमोनिया में जो भी वाटर के एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं वो क्या होते हैं, वो डिहाइड्रेटेड हो जाता है, यानी अमोनिया में जो भी प्रेजेंट होता है वो खत्म हो जाता है। उसके बाद क्या होता है कि आपका ये डिहाइड्रेटेड होने के बावजूद आपका जो अमोनिया होता है NH3, जब उसके पास red litmus, wet red litmus ले आया जाता है तो ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, जिसकी वजह से आपका ये रेड लिटमस किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ब्लू में। ठीक है, Glucose react with concentrated sulphuric acid. भाई ग्लूकोज को जब कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो ग्लूकोज के अंदर जितने भी पानी होता है, जो पानी होता है वो आपका जो H two S O four होता है वो निकाल लेता है, क्योंकि H two S O four एक क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग सब्सटेंस, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, ठीक है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है। तो डिहाइड्रेटिंग एजेंट का मतलब क्या कि वाटर को एब्जॉर्ब कर ले, तो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा तो भाई ये कंडीशन क्या होगा, डिहाइड्रेशन कहलाएगा। सिक्स्थ है, यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है इलेक्ट्रोलिटिक सेल का, पी क्यू आर एस चार चीजें दी हैं। Will silver plating be done on spoon, किसमें सिल्वर प्लेटिंग स्पून में डन होगा? तो देखो यहाँ पर अगर आप देखिए पहला पी, तो यहाँ पर सिल्वर प्लेट कनेक्टेड है और किससे कनेक्टेड है, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से, यानी एनोड से। कंडीशन सही है। पहले तो हम लोग सिल्वर प्लेटिंग की कंडीशन समझ लेते हैं होता क्या है। सिल्वर प्लेटिंग की कंडीशन ये होती है कि जिस मटेरियल का सिल्वर प्लेटिंग करना है उसको हम लोग एनोड किससे कनेक्ट करते हैं, कैथोड से। उसको हम लोग क्या बनाते हैं, कैथोड बना देते हैं। जिस मटेरियल से करना है, जैसे सिल्वर से करना है, तो भाई सिल्वर को हम लोग क्या बना देंगे, सिल्वर को हम लोग बना देंगे एनोड। तो ये स्पून हमारा क्या होगा, होना चाहिए, स्पून हमारा कैथोड होना चाहिए, और जो ये एनोड होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, ये सिल्वर का होना चाहिए, ठीक है, ये सिल्वर। और इसके बाद इसमें जो सोल्यूशन भरा होना चाहिए वो भरा होना चाहिए सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 या सिल्वर सल्फेट, कुछ भी, कोई भी कैसा सॉल्ट होना चाहिए, सिल्वर सॉल्ट होना चाहिए, तभी आपका ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो पाएगा। अब पहली वाली कंडीशन देखें तो यहाँ डिस्टिल्ड वाटर भरा हुआ है। अगर ये डिस्टिल्ड वाटर है तो डिस्टिल्ड वाटर में तो भाई देखो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो ही नहीं सकती, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं हो सकती तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ सिल्वर प्लेटिंग नहीं होगी। दूसरे में भी डिस्टिल्ड वाटर भरा है तो ये पी और आर तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए। यहाँ देखिए एस वाले में एनोड को स्पून बना दिया गया है, कैथोड को सिल्वर बना दिया गया है, तो कंडीशन को उलट दिया गया है और सिल्वर नाइट्रेट का सोल्यूशन डाल दिया गया है। बट यहाँ पर क्यों देखेंगे तो वो कंडीशन एक्चुअली इससे मैच करती है, वहां पर एनोड को सिल्वर से कनेक्ट किया गया है और स्पून को कैथोड बनाया गया है और सोल्यूशन में सिल्वर नाइट्रेट का सोल्यूशन डाला गया है। तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो क्यू ऑप्शन होगा वो एकदम करेक्ट होगा। The basicity of acetic acid, तो भाई C H three C O O H ये होता है एसिटिक एसिड। अगर इसको आप ब्रेक करेंगे तो आएगा C H three C O O minus और एच प्लस।
तो एक हाइड्रोजन निकला, तो जितनी हाइड्रोजन निकलेगा उसकी बेसिसिटी क्या होती है, उतनी ही होती है। तो भाई यहाँ पर इसकी बेसिसिटी क्या हो जाएगी, वन। ठीक है, ए, ए, ए की power three plus and B, B minus. Number of electron present in outermost shell of atom A and B respectively are. ठीक है, तो कह रहा है ए जो है ए थ्री प्लस में कन्वर्ट हुआ है, तो ए अगर ए थ्री प्लस में कन्वर्ट हुआ है तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रहा होगा, तीन, तभी इसने तीन इलेक्ट्रॉन को क्या किया, डोनेट किया और ए की पावर ए थ्री प्लस बनाया। बी बी माइनस है, यानी इसने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन रहा होगा, सेवन, तभी इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया। तो कह रहा है कि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे ए और बी में, तो three comma seven, that is C option is correct option, यानी आपका जो सी ऑप्शन होगा वो एकदम सही होगा। A solution is observed after placing magnesium metal in solution of, ठीक है, कह रहा है a solution is observed after placing magnesium metal in solution of copper sulphate for half hour. तो भाई मैग्नीशियम मेटल को अगर आप सी यू एस ओ फोर के सोल्यूशन में रखते हो तो यहाँ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, बन जाएगा M G S O four और सी यू क्या होगा, इधर हो जाएगा। इसका कलर होता है ब्लू और इसका कलर होता है वाइट। हालांकि वाइट आना चाहिए, यहाँ ऑप्शन में वाइट आना चाहिए, वाइट ना होने की वजह से हम लोग कलरलेस को ज़्यादा प्रीफर करेंगे। यहाँ पर चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन वाइट का होना चाहिए क्योंकि ये वाइट कलर का होता है, लेकिन वाइट नहीं है तो आप कलरलेस को चूज कर सकते हैं, वो ज़्यादा अप्रोप्रिएट हो जाएगा। An element with atomic number will form an acidic oxide. भाई अगर तीन को देखा जाए तो इसका electronic configuration two comma one, seventeen को देखा जाए तो two comma eight comma seven, eleven को देखा जाए तो हो जाएगा two comma eight comma one, और थर्टीन को देखा जाए तो हो जाएगा two comma eight comma three. तो इसका मतलब है इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में वन वन थ्री, तो किसी भी एलिमेंट के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में one electron, two electron, three electron है तो वो बिल्कुल भी एसिड फॉर्म करने के पक्ष में नहीं रहता, वो हमेशा क्या करता है, बेस फॉर्म करना चाहता है। तो इसमें केवल एक ये सेवनटीन वाला सही है जिसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में सेवन इलेक्ट्रॉन है, यही बी वाला ऑप्शन सही होगा जो कि नॉन मेटल है, और नॉन मेटल ही जनरली एसिड फॉर्म करते हैं।
Which of the following is not true with respect to nitric acid? Nitric acid के बारे में क्या सही नहीं है? ये एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, सही है। It is a strong oxidising agent, ये भी बात सही है। It is unstable to heat, बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर आप इसको हीट देंगे तो ये क्या होता है, डिकम्पोज हो जाता है। तो भाई जब तीन सही है तो चौथा ही गलत होगा, और क्या, चौथे को फिर पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, कुछ भी हो गलत वही होना चाहिए। Is the functional group of methanol, इन चारों में से कौन सा फंक्शनल ग्रुप, मेथनॉल का पहले तो फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो मेथनॉल का फॉर्मूला होता है सी एच थ्री ओ एच। तो यहाँ पे देखो कौन सा आपको ग्रुप दिख रहा है, यही तो दिख रहा है ओ एच। तो भाई इसका फंक्शनल ग्रुप क्या हो जाएगा, ओ एच। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फंक्शनल ग्रुप ओ एच हो जाएगा। क्लियर। आगे बात करते हैं। The process of electrolysis is an example of, electrolysis किस टाइप का प्रोसेस है? तो इलेक्ट्रोलिसिस के अगर आप एनोड पर देखेंगे तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है, कैथोड पर देखेंगे तो रिडक्शन रिएक्शन होता है, और दोनों को मिला करके क्या बोला जाता है, रिडॉक्स रिएक्शन। तो भाई दोनों रिएक्शन जहां पर प्रोसीड हो रहे हैं उसको क्या कहेंगे, redox reaction. The catalyst used in Ostwald process, Ostwald process में क्या कैटलिस्ट यूज किया जाता है? तो ओस्टवाल्ड प्रोसेस देखो भाई ये तो रट्टाफिकेशन क्वेश्चन है। अब आप एग्जाम में बुक को अपने रीड किए होंगे तो ओस्टवाल्ड प्रोसेस आपको दिखा होगा, जिसमें यूज किया जाता है क्या, प्लेटिनम को। प्लेटिनम क्या करता है, आयनाइजेशन या एंथैल्पी जिसको बोलते हैं, एनर्जी को आयनाइजेशन एंथैल्पी या एंथैल्पी को रिड्यूस कर देता है, जिसकी वजह से रिएक्शन आपकी फास्ट हो जाती है, तेज हो जाती है। An element belongs to third period and sixteenth group, it will have electrons in its valence shell. तो भाई देखो थर्ड पीरियड में है तो नंबर ऑफ शेल तो इसके पास तीन होगा, सिंपल सी बात है। अब सिक्सटींथ ग्रुप है, सिक्सटींथ ग्रुप का मतलब पूरे पीरियोडिक टेबल में अट्ठारह ग्रुप होते हैं। अब इधर से आ जाइए, अट्ठारह वाले ग्रुप के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन, सेवनटीन वाले में सेवन इलेक्ट्रॉन, सिक्सटींथ वाले में सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो ऑब्वियस सी बात है यही सही होगा, sixth electron. Question number two, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप के थे, फिलहाल इतने हो गए। Setup shows below in the fountain experiment with hydrogen chloride gas in a flask.
यहाँ पे HCl गैस है फ्लास्क में, ठीक है, और यहाँ पर फाउंटेन लिटमस सोल्यूशन डाला गया है। अब आगे क्या कह रहा है, the fountain starts when a few drops of water from the dropper are introduced into the flask. Instead the drop of water, Pooja started the fountain by introducing a few drop of sodium hydroxide into flask. Flask के अंदर कुछ सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल देती है। अगर हम कुछ ड्रॉप फ्लास्क के अंदर वाटर का डालते हैं तो फाउंटेन स्टार्ट हो जाता है। भाई इधर से हमने क्या किया, HCl गैस है ही है, HCl गैस क्या होती है, न्यूट्रल होती है। फ्लास्क में हमने वाटर डाल दिया तो HCl ग्लास, HCl क्या करती है, उस वाटर के साथ मिक्स होकर के HCl एसिड बना लेती है। और एसिड क्या करता है, ब्लू लिटमस को रेड में बदलता है। तो नीचे से ब्लू लिटमस का सोल्यूशन ऊपर जाएगा, रेड कलर का निकलेगा, जादू होगा, ठीक है। बट पूजा क्या करती है कि ग्लास फ्लास्क में सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल देती है। अब सोडियम हाइड्रोक्साइड जब पड़ेगा तो क्या कह रहा है पहला question, explain why the litmus solution gets sucked up when sodium hydroxide is used. अब जो लिटमस सोल्यूशन अंदर गया था वो बाहर आ जा रहा है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि अगर हम यहाँ पर डायग्राम की मदद, अगर हम यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड लेंगे तो भाई रिएक्शन क्या होगा, HCl प्लस NaOH बना लेगा NaCl प्लस H2O, और ये जो रिएक्शन होती है ये होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन, यानी हीट निकलेगा, यानी हीट निकलेगी। और ये हीट क्या करेगी, यहाँ पर जो लिटमस सोल्यूशन अंदर गया है उसके वाटर को वेपराइज करेगी, और वाटर को जब वेपराइज करेगी तो अंदर का प्रेशर इंक्रीज करेगा, अंदर का प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से अंदर जो लिटमस है वो फिर से सक्ड अप हो जाएगा, यानी पी-, अंदर बाहर की ओर धक्का दे दिया जाएगा। तो ये पहले का एक्सप्लेनेशन है। What will be the colour of fountain when sodium hydroxide is used, justify your answer. अगर हम सोडियम हाइड्रोक्साइड को यूज करेंगे तो फाउंटेन का कलर क्या होगा? भाई यहाँ पर ब्लू लिटमस है, आपने डाला सोडियम हाइड्रोक्साइड, अंदर गया वो सोडियम हाइड्रोक्साइड HCl के साथ रिएक्ट किया, हो गई न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो जब न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, जब NaCl ये भी न्यूट्रल है, H2 ये भी न्यूट्रल है, तो भाई क्या रिएक्शन, ब्लू लिटमस ब्लू में ही रहेगा, रेड में तो कन्वर्ट होगा नहीं, तो ब्लू रिमेन्स ब्लू।
यानी जो फाउंटेन होगा उसका कलर ब्लू ही रहने वाला है। If instead of HCl gas, ammonia gas is filled in the flask, the water is introduced from the dropper, what there be different observation? अगर गैस के अंदर अमोनिया गैस भरी हो, मतलब फ्लास्क के अंदर अमोनिया गैस भरी हो और लिटमस सॉल्यूशन में पानी दिया गया हो, यानी वाटर दिया गया है, वहाँ पे कोई NaOH गैस नहीं डाला गया, तब आपका क्या होगा? तो देखो अमोनिया गैस वाटर के साथ क्या करती है, अमोनिया गैस वाटर के साथ डिसॉल्व नहीं होती है, इसलिए कोई ऐसी फर्दर रिएक्शन नहीं होगी या कोई भी कलर चेंज की कंडीशन नहीं आएगी। क्लियर है इतनी बात? तो ये तीन चीज़ हैं जो कि आपको देखने हैं। आगे बात करते हैं, match the column. Aluminium, aluminium भैया हॉल हेरोल्ड प्रोसेस। देखो हॉल हेरोल्ड प्रोसेस आपने पढ़ा होगा, आपने बुक रीड की होगी तो उस देखा आपको पता होगा ये अमोनिया से रिलेटेड है, एल्यूमिनियम से रिलेटेड है, सॉरी। सल्फ्यूरिक एसिड ये होता है बेटा कॉन्टैक्ट प्रोसेस, ठीक है। अब यहाँ पर सिर्फ रिलेशन देखना है कि किस तरीके से कौन रिलेट है। कैल्सिनेशन, कार्बोनेट ओर, मेटलर्जी का क्वेश्चन है। कैल्सिनेशन कहाँ पर है? होता है कार्बोनेट ओर में। कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड आपका एक टाइप का क्या है, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड है। और कार्बन टेट्राक्लोराइड कैसा कंपाउंड है, कोवैलेंट। तो ये सॉल्व हो गया आपका मैच द कॉलम, सिंपल सी। Calculate the sorry complete the following by choosing correct answer from the bracket. कह रहा है if an element has the one electron in outermost shell, अगर एक एलिमेंट है उसके आउटर मोस्ट शेल में केवल एक इलेक्ट्रॉन है, it is likely to have the atomic size among all the element in the same period. Same period में रहने वाले सभी एलिमेंट से वो बड़ा होगा या छोटा? तो आप पीरियोडिक टेबल में ट्रेंड तो पढ़े ही होंगे, पहला ही चैप्टर है, तो आपने ट्रेंड में पढ़ा होगा कि अगर आप लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो जो एटॉमिक साइज होता है वो डिक्रीज करता है, तो जो सबसे लेफ्ट साइड में होगा वो क्या होगा, लार्जेस्ट होगा। क्या होगा भैया, लार्जेस्ट, यानी यहाँ पर लार्जेस्ट सही ऑप्शन है। Sulphuric acid, hydrochloric acid does not form an acidic salt. बेटा ये क्वेश्चन आपका है गलत, ठीक है। यहाँ पर दोनों ही एसिडिक सॉल्ट फॉर्म करते हैं क्योंकि दोनों ही स्ट्रॉन्ग एसिड हैं, तो इस क्वेश्चन में कुछ थोड़ी सी गलती हो गई है मुझे लगता है आपके ICSE से। उसके बाद कह रहा है a reddish brown dirty green coloured precipitate is formed when ammonium hydroxide is added to solution of ferric chloride. Ammonium hydroxide जब फेरिक क्लोराइड के साथ मिलता है तो एक प्रेसिपिटेट देता है, उस प्रेसिपिटेट का कलर होता है भैया रेडिश ब्राउन। कैसा कलर होता है? रेडिश ब्राउन, डर्टी ग्रीन नहीं। डर्टी ग्रीन देखिए आपका जो फेरिक और फेरस दो चीज होता है। जो फेरस होता है, फेरस आयन का कलर ग्रीन होता है, बट फेरिक का, यहाँ देखिए फेरिक क्लोराइड है, फेर, फेरिक आयन है, फेरिक आयन का कलर हमेशा रेडिश ब्राउन होता है, तो यहाँ आँख बंद करके रेडिश ब्राउन आप लगा सकते हैं। एल्केन्स अंडरगो, भैया एल्केन हमेशा सब्सटीट्यूशन रिएक्शन करता है, एडिशन रिएक्शन नहीं करता। एल्केन में कभी भी एडिशन रिएक्शन नहीं होती, हमेशा जब भी होगी सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होगी, ठीक है। अब आप कहेंगे कि सर एडिशन और सब्सटीट्यूशन में डिफरेंस क्या है, तो देखो डिफरेंस ये है कि एडिशन रिएक्शन में दो एलिमेंट मिल करके एक नया कंपाउंड बनाते हैं, या दो मॉलिक्यूल्स हैं, सिंगल मॉलिक्यूल्स सिमिलर टाइप के, वो मिल करके बनाते हैं क्या, मतलब जैसे एच टू ओ टू, यहाँ एक ही टाइप के मॉलिक्यूल हैं, देखिए एच टू और ओ टू, यानी हर यहाँ सिर्फ हाइड्रोजन है, यहाँ सिर्फ ऑक्सीजन है, ये मिल करके एच टू ओ बना है। This is the addition reaction. लेकिन सब्सटीट्यूशन में क्या होता है, एक कंपाउंड होता है, जैसे एच टू ओ है, उसके पास कोई आया और उससे ऐड हो गया, तो इसको कहेंगे सब्सटीट्यूशन, क्योंकि एक ऑलरेडी स्टेबल कंडीशन में है, दूसरा वाला जबरदस्ती आकर के क्या हो रहा है, अटैच हो जा रहा है। तो इस टाइप के सोल्यूशन, इस टाइप के रिएक्शन को हम लोग क्या कहेंगे, substitution reaction. An alkaline acidic solution will turn methyl orange solution pink. Alkaline, यहाँ पर अल्कलाइन सोल्यूशन जो होगा वो मेथिल ऑरेंज को पिंक में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। कह रहा है identify the following, a bond form between two atoms by sharing of pair of electron. Pair of electron को शेयर किया जाता है और दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एलिमेंट के द्वारा दिए जाते हैं, तो इस बॉन्ड को वहां कहा जाता है भैया coordinate bond, coordinate bond. A salt formed by the complete neutralization of an acid and base, neutral salt. This is a neutral salt. By complete neutralization, एक एसिड और बेस के कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन से एक सॉल्ट बन रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, neutral salt. A reaction in which the hydrogen of an alkane is replaced by halogen. Alkane का हाइड्रोजन, एल्केन का हाइड्रोजन हैलोजन के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाता है, इस रिएक्शन को कहा जाता है halogenation. Halogenation. The energy required to remove an electron from neutral gaseous atom, ionization enthalpy. Ionization enthalpy.
A homogeneous mixture of two or more metals or metals and non-metals in a definite proportion in their molten state. पहले मेटल्स को गलाया और गला करके मिक्स किया, तब ये कंडीशन हो जाएगा आपका एलॉय का, एलॉय का। Draw the structural diagram of the following. Fifth है, ठीक है, फिफ्थ है, बात करते हैं यहाँ पर ए। फिफ्थ में क्या कह रहा है, draw the structural diagram for the following compounds. One propanal, propanal का मतलब हो गया भाई एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, यहाँ सी एच थ्री, यहाँ एक एच ऊपर, एक एच नीचे। उसके बाद क्या कह रहा है, सी एच ओ है। प्रोपेनल का मतलब एल्डिहाइड, ए एल आ रहा है, प्रोपेनल, तो इसका मतलब क्या है, एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड के लिए जो आपका दूसरा वाला सी होगा वो कुछ इस तरीके, लास्ट वाला सी आपका ये होगा, यानी सी एच ओ आपका क्या आना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप आना चाहिए। वन टू डाई क्लोरोएथेन, दो कार्बन है भैया, एथेन है, तो एथेन यहाँ पे हो गया। वन पे भी क्लोरीन है और टू पे भी क्लोरीन है, वन कॉमा टू डाई क्लोरो। बाकी अब इसकी जितनी वैलेंसी बची हाइड्रोजन से जोड़ दीजिए, ये हो गया आपका वन थ्री डाइक्लोरोएथेन। अगला है क्या, but two ene, but two ene, but two ene, but two ene के लिए भाई एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, ठीक है। उसके बाद पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, दूसरे कार्बन पे लग जाएगा डबल बॉन्ड क्योंकि ब्यूट टू इन है। अब सिंगल बॉन्ड, अब यहाँ पर हाइड्रोजन जोड़ दीजिए, हो गया, ये आपका ब्यूट टू इन हो गया। उसके बाद कह रहा है गिव द आईयूपीएसी नेम, यहाँ पे देखो नंबरिंग करो, one two three, one one two three, तीन कार्बन है, वन पे लगा है ओ एच, तो इसको कहेंगे प्रोप, प्रोपेन वन ऑल। इसको क्या कहेंगे, one two three four five, और कोई फंक्शनल ग्रुप है नहीं है, तो हो जाएगा आपका पेंट one ene, pent one ene, ठीक। Question number 3 section B कह रहा है identify the reactant and write the balanced equation for the following. Nitric acid reacts with compound Q to give a salt CaNO3 का whole twice, water and carbon dioxide. तो इसका बेटा रिएक्शन आपका जो है वो ये है, क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट को HNO3 से रिएक्ट करवाया, कैल्शियम नाइट्रेट बना, CO2 बना, H2O बना। तो जो यहाँ पर आपका Q है, Q क्या हो जाएगा, calcium carbonate, this is the Q, ठीक है, ये आपका दिस इज द क्या Q। उसके बाद कह रहा है what property of sulphuric acid is exhibited in each of the following in the preparation of HCl gas when react with sodium chloride. तो भाई देखो, सोडियम क्लोराइड के साथ H2SO4 जब रिएक्ट करता है तो NaHSO4 और HCl बनाता है। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी दिखाई पड़ रही है यहाँ पर? यहाँ पर प्रॉपर्टी जो दिखाई पड़ रही है वो नॉन वोलेटाइल नेचर है इसका, मतलब H2SO4 यहाँ पर वोलेटाइल नहीं होता, नॉन वोलेटाइल नेचर यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, बस और कुछ नहीं। उसके बाद when concentrate sulphuric acid react with copper to produce sulphur dioxide, जब आपका कॉपर H2SO4 के साथ रिएक्ट करता है तो बना देता है CuSO4 H2O sulphur dioxide gas. तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ कॉपर में ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, तो यहाँ पर ये क्या है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर प्रोवाइड कर रहा है, यानी यहाँ पर ये कॉपर का क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज कर रहा है, कॉपर को ऑक्सीडाइज कर रहा है, तो सल्फ्यूरिक एसिड का कौन सा नेचर शो हो रहा है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 हो गया आपका सेक्शन बी में। अच्छा, सेक्शन बी में आपको सिर्फ 4 क्वेश्चन करने हैं, कोई भी 4 क्वेश्चन आप सेक्शन बी में कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला है सेक्शन बी का ही थर्ड क्वेश्चन का थर्ड पार्ट है। The electron affinity of an element X is greater than of Y, यानी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है X की वो Y से ज्यादा है। कह रहा है how is the oxidising power of X likely to compare with that of Y. Oxidising power क्या होगी X की Y के कंपैरिजन में? तो देखो, जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होती है उसमें इलेक्ट्रॉन को फिल करना, यानी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की पावर उसके अंदर ज्यादा होती है, यानी इलेक्ट्रॉन को वो लेना चाहता है, यानी पावर ऑफ गेनिंग इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा होती है जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होती है, यानी मतलब बहुत ज्यादा इजी होता है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन को फिल करना। तो इलेक्ट्रॉन की फिल करने की कैपेसिटी जिस एलिमेंट के अंदर ज्यादा होगी उसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होगी, और ऐसे एलिमेंट का जो ऑक्सीडाइजिंग पावर होगा वो भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि oxidising power of Oxidizing power of X is greater than Y, यानी Y से ज्यादा होगा। क्लियर है? How is the electronegativity of X like to compare with that of Y? अब देखो भाई, जिसका इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होगा उसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी ज्यादा होगी। यानी भाई इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या होती है? Capacity to attract the electron, यानी किसी भी इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करना जो होता है कैपेसिटी, उसे हम इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कहते हैं। तो भाई इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज़्यादा है तो यार इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी क्या होगी, एक्स की ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर लिख सकते हैं electronegativity, electronegativity, electronegativity of X is greater than Y. ठीक है। State whether X is likely to be placed to the left और the right of Y in the periodic table. तो कह रहा है क्या एक्स को हम वाई के राइट में रखें या लेफ्ट में रखें पीरियोडिक टेबल में। तो देखो लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इंक्रीज करती है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये एक्स जो होगा वो राइट में होगा। तो X belongs at the right from Y in the periodic table. ठीक है भाई, जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा होगी वो राइट में प्लेस्ड होगा, जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होगी वो लेफ्ट में प्लेस होगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो एक्स होगा वो वाई के राइट में होगा। ठीक है, state whether the following statement are true और false, justify your answer. In an electrovalent compound the cation attains the electronic configuration of noble gas that comes after in it the periodic table. कह रहा है एक इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड में जो कैटायन होता है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नोबेल गैस जैसा अटेंड करता है और after in it periodic table में आ जाता है। तो ऐसा तो होता नहीं है, पीरियोडिक टेबल में उसको कहाँ रखा जाता है, वह, वो अपने प्लेस पे ही रहता है, भले वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर ले क्या कर ले उससे मतलब नहीं है, पीरियोडिक टेबल में उसके लिए कोई जगह नहीं है। ठीक है, पीरियोडिक टेबल में उसके लिए कोई जगह नहीं है, तो पीरियोडिक टेबल में उसके लिए कोई जगह नहीं है। तो भाई जो तुम्हारा इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड होता है वो सही बात है एक्सेप्ट करके एक नोबेल गैस जैसा कॉन्फ़िगरेशन पा जाता है, लेकिन वो स्टेबिलिटी गेन करता है, उसको पीरियोडिक टेबल में नहीं लाते हैं हम लोग। ठीक है, in the formation of compound PQ2 from atom P gives one electron to each atom of Q. The PQT is good conductor of electricity. भाई PQ2 good conductor of electricity तो होगा, ठीक है, मैं मान रहा हूं ये बात कि PQ2 Is an electrovalent compound. भाई ये एक इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड है, इसलिए अच्छा कंडक्टर तो होगा इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन किन स्टेट्स में? Molten state and aqueous state, दो स्टेट में इसकी स्टेबिलिटी, सॉरी इसकी जो, अ, कंडक्टिविटी होगी वो ज्यादा बेटर होगी, बाकी स्टेट्स में नहीं। समझ में आ रही बात? कह रहा है calculate the number of moles in 22 gram of carbon dioxide. भाई 22 ग्राम ऑफ CO2 में नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले आप कार्बन डाइऑक्साइड का एटॉमिक मास कैलकुलेट करेंगे, that is 12 plus sixteen, sorry 12 plus 2 into 16, तो हो जाएगा 12 plus 2 into 16 32, that is 44 is the CO2। तो भाई ये बताओ 44 ग्राम ऑफ CO2 is 1 मोल। भाई 22 ग्राम अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे तो वो उसका एक मोल कहलाएगा। तो 1 ग्राम लेंगे, 1 gram of CO2 is one by forty four mole. और अगर आप 22 ग्राम ऑफ CO2 लेंगे तो one by forty four into twenty two that is one by two mole, यानी हाफ मोल। तो answer is, answer is one by two mole of CO2। ठीक है, मतलब 22 gram of CO2 contains, contains one by two mole of CO2। Clear है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद कह रहा है question number 4, the following question related to extraction of aluminium by electrolysis. Aluminium को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रोलिसिस के बेसिस पे, तो कह रहा है name the other aluminium containing compound added to alumina. भाई एल्यूमिना में क्या और मिक्स किया जाता है इलेक्ट्रोलिसिस के समय? तो भाई क्या मिक्स किया जाता है? क्रायोलाइट। क्या मिक्स किया जाता है? रट डालो इसको, ये सब रट्टाफिकेशन वाले क्वेश्चन है, याद करने पड़ेंगे, मेटलर्जी चैप्टर का क्वेश्चन है और आपको याद करना पड़ेगा। इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, इसमें कोई थ्योरी नहीं है, सिर्फ आपको पढ़ना है और दिमाग में रखना है बस। तो क्रायोलाइट ऐड करते हैं, क्यों ऐड करते हैं? क्योंकि ये मेल्टिंग पॉइंट को लो करता है। ठीक है, क्यों ऐड करते हैं? क्योंकि ये लोवर्स द मेल्टिंग पॉइंट, यानी मेल्टिंग पॉइंट को लो करता है। Give a balance chemical equation takes place at cathode. अब कैथोड पर मैंने आपको बहुत बार बताया है कि बेटा कैथोड पर जब भी कोई रिएक्शन होगा वो होगा रिडक्शन।
और रिडक्शन में क्या होता है? रिडक्शन में होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो भाई जो पॉजिटिव आयन होगा वो जाकर के डिस्चार्ज हो जाएगा किसके ऊपर? कैथोड पे। तो एल्यूमिनियम का आप एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं तो भाई एल्यूमिनियम ही तो पॉजिटिव आयन है, तो A L three plus plus three electron, ये थ्री एल्यूमिनियम का जो आयन है वो तीन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके जा करके कैथोड पे क्या हो जाएगा? डिस्चार्ज हो जाएगा और क्या बना देगा? एल्यूमिनियम बना देगा। तो कैथोड पर जो बैलेंस केमिकल इक्वेशन होगी वो यही होगी। उसके बाद कह रहा है अगला question, a gas cylinder of capacity 40 decimetre is filled with gas X of mass of which is 20 gram. एक गैस सिलेंडर की कैपेसिटी भाई साहब 40 डेसीमीटर क्यूब है, उसको एक गैस के द्वारा फिल किया गया है और उस गैस का मास है कितना? 20 gram. When the same cylinder is filled with hydrogen gas at the same temperature and the pressure, the mass of hydrogen is 2 gram. Find the relative molecular mass of gas. कह रहा है relative molecular mass of gas बताइए। तो देखो भाई, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि आपको इसमें क्या करना है, जितना गैस उसने पहले सिलेंडर में फिल किया था, ठीक है, जितना उसने गैस को सिलेंडर में फिल किया था उसको आपको 20 और फिर आपको जितना गैस हाइड्रोजन का फिल किया गया था उससे डिवाइड कर देना है। दैट इज 20 इंटू टू कितना आ जाएगा आपका 10। सिंपल सी ट्रिक बता रहा हूं बेटा, कोई फॉर्मूला नहीं, कोई कुछ नहीं, सिंपल सा। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए कि एक कंटेनर में, और आता ही है, एक कंटेनर में इतना ग्राम हमने गैस को भरा और उसी कंटेनर में उतना ग्राम हमने क्या किया, एक दूसरे गैस को भरा, तो उसका दोनों का ग्राम में वेट दे दिया और कंटेनर का मैक्सिमम वॉल्यूम दे दिया कि भाई इतना वॉल्यूम होता है। तो आपको क्या करना है, जो भी गैस है, जैसे 20 ग्राम भरा था मैंने, तो 20 ग्राम में इस 2 का डिवाइड कर देंगे, फिर जो भी आएगा, जैसे यहाँ पर क्या आया 40 डेसीमीटर क्यूब, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, 40 डेसीमीटर क्यूब में 40 डेसीमीटर क्यूब में क्या कर देना है आपको रिलेटिव एटॉमिक मास निकालने के लिए, दैट इज 10 इंटू 40, दैट इज कितना हो जाएगा बेटा, 10 into 40, that is 400 is the relative atomic mass. Simple सा, मतलब कोई भी फॉर्मूला नहीं, कोई ट्रिक नहीं, बस एकदम आसानी से आप इसको क्या कर सकते हो, फाइंड कर सकते हो सिंपली, ठीक है। बाकी आप अगर फॉर्मूला वाइज जाना चाहते हो तो आपको मोल कॉन्सेप्ट में वेपर डेंसिटी का एक कॉन्सेप्ट मिलेगा, वहां पे आप जाके देखोगे तो number of moles equals to vapour density of the element upon vapour density of the hydrogen. तो वहां पर वेपर डेंसिटी बेटा वही होगा 20 ग्राम और 2 ग्राम, डिवाइड करोगे 10 आ जाएगा। फिर आपको एक फॉर्मूला मिलेगा relative atomic mass equals to vapour density into volume, तो यहां से आपको क्या मिल जाएगा, रिलेटिव एटॉमिक मास मिल जाएगा। तो सिंपल सा फॉर्मूला वाइज भी जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, आपकी इच्छा, ठीक है।
थर्ड क्वेश्चन है, कह रहा है give the balance equation for each of the following. तो action of warm water on aluminium nitride, aluminium nitride में जब वार्म वाटर डालते हैं तो क्या एक्शन होता है? तो यहाँ पर देखिए इक्वेशन लिखा है, बैलेंस केमिकल इक्वेशन पूछा है तो सिर्फ हम वही देंगे, हम बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहते। तो यहाँ पर क्या है, एल्यूमिनियम नाइट्रेट है, यहाँ पर वार्म वाटर डाला गया एच टू ओ, क्या बना, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और अमोनिया। क्या बना भैया, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बना और अमोनिया बना। दूसरा कह रहा है number two, oxidation of carbon with concentrated nitric acid. Carbon का ऑक्सीडेशन, तो भाई देखो यहाँ ये कार्बन है, यहाँ एच एन ओ थ्री है, तो ये क्या करेगा, ऑक्सीजन प्रोवाइड कर देगा कार्बन को और बना लेगा क्या, सी ओ टू। भाई कार्बन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, कार्बन का ऑक्सीडेशन का मतलब क्या, कार्बन में ऑक्सीजन ऐड होना चाहिए, तो ये एच एन ओ थ्री क्या होता है कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो तुरंत ऑक्सीजन प्रोवाइड कर देगा किसको, कार्बन को, और ये बना लिया क्या, सी ओ टू, यहाँ बना फोर एन ओ टू, यहाँ बना एच टू ओ, ठीक है। उसके बाद तीसरा क्या कह रहा है, third is dehydration of ethanol by concentrated sulphuric acid at the temperature of 170 degree centigrade. Ethanol जिसको एथिल अल्कोहल भी बोलते हैं, उसका फॉर्मूला होता है C H three C H two C O H. जब H two S O four concentrated इसमें डालते हैं और 170 डिग्री सेंटीग्रेड डाल का टेम्परेचर डालते हैं तो एच टू एस ओ फोर एक बहुत अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है। मतलब एच टू एस ओ फोर क्या करता है, एलिमेंट या कंपाउंड से वाटर के मॉलिक्यूल्स को एक्सट्रैक्ट कर लेता है। तो जब इसमें से वाटर का मॉलिक्यूल एक्सट्रैक्ट यानी एच टू ओ एक्सट्रैक्ट कर लेगा तो यहाँ बना देगा क्या, एथीन। क्या बना देगा, एथीन। ये रिएक्शन दूसरे तरीके से भी आपके एग्जाम में पूछी जाती है, पूछा जाता है कि अल्कोहल से एथीन कैसे मिलेगा, ठीक है। Give the balance chemical equation for alcohol to ethene, मतलब एल्को, एथिल अल्कोहल से एथीन कैसे बनाओगे, तो बस सीधा H two S O four concentrated H two S O four से रिएक्शन करवाइए, पानी बाहर और एथीन इज तैयार, ठीक है। समझ में आई बात? चलो आगे चलते हैं। With respect to Haber's process answer the following. कह रहा है temperature of the reaction, Haber process में रिएक्शन का टेम्परेचर क्या होता है, हैबर प्रोसेस में रिएक्शन का टेम्परेचर क्या होता है, तो भाई 450 टू 500 डिग्री सेंटीग्रेड। ये भी रट्टाफिकेशन क्वेश्चन है, सीधा रट डालो और कुछ नहीं। हैबर प्रोसेस को एक अच्छे से पढ़ लो, कितना टेम्परेचर होता है, कौन सा कैटलिस्ट यूज होता है, बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या होता है, सारी चीजें। तो यहाँ पर अगर आप टेम्परेचर की बात करोगे तो 450 टू 500 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कैटलिस्ट जो यूज होता है वो होता है फिनली डिवाइडेड आयरन। कौन सा कैटलिस्ट यूज होता है, फिनली डिवाइडेड आयरन। और बैलेंस केमिकल इक्वेशन की बात किया जाए तो मैं यहाँ लिख देता हूँ क्योंकि पूरे बोर्ड में कहीं जगह नहीं है। तो भैया क्या करोगे, N2 गैस लिया जाता है, H2 गैस लिया जाता है और बन जाता है बेटा NH3, और यहाँ आयरन डाल दिया जाता है, ठीक है, कैटलिस्ट की फॉर्म में। अब इसको बैलेंस करना है तो यहाँ लगा देंगे 2, यहाँ N2 बैलेंस हो गया, यहाँ लगा देंगे 3 हो गया। N2 plus three H two is equals to two N H three, यही है आपका बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन। क्लियर? आगे बढ़िए, अगला question, Ranjana wants to prove that ammonia is a reducing agent. Question number 5 है ये। रंजना क्या करती है, प्रूव करना चाहती है कि अमोनिया एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है। To demonstrate this she passes ammonia gas over heated copper oxide. What will she observe? जब कॉपर ऑक्साइड के ऊपर अमोनिया गैस डाला जाएगा तो अमोनिया एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है अगर, तो कॉपर से ऑक्सीजन को क्या कर लेगा, एक्सट्रैक्ट कर लेगा, क्योंकि removal of oxygen is called reduction, और जिसकी वजह से रिडक्शन होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, एज अ रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं। तो यहाँ पर कॉपर ऑक्साइड से क्या किया जाता है, अमोनिया ने क्या किया, ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट कर लिया, और अमोनिया जब कॉपर से ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट करता है तो बना देता है क्या, कॉपर। तो यहाँ पर C U O plus two N H three is equals to three C O plus H two O plus N two. अब जो कॉपर ऑक्साइड का कलर होता है बेटा वो होता है ब्लैक कलर। किस कलर का होता है, ब्लैक कलर। और जब उस पर अमोनिया गैस पास की जाती है तब ये ब्लैक कलर कन्वर्ट हो जाता है मेटेलिक कलर में, और जब मेटेलिक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि अमोनिया जो है वो कॉपर ऑक्साइड को क्या कर रही है, रिड्यूस कर दे रही है, यानी ऑक्सीजन को रिमूव कर दे रही है, और फिर से क्या बना दे रही, कॉपर बना दे रही। भाई कॉपर का कलर तो ब्राउन होता है ना, तो मेटेलिक ब्राउन कलर का हो जाएगा ब्लैक कलर से। तो इसका मतलब अमोनिया क्या है, एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। अमोनिया क्या है, एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है balance, write the balance chemical equation. तो भाई बैलेंस केमिकल इक्वेशन ये पड़ा हुआ है, देख लीजिए आप, ठीक है। Copper oxide two N H three, three C U, three H two O plus N two, यहाँ पे नाइट्रोजन गैस भी निकलेगी, ठीक है, ये भी एक है। उसके बाद कह रहा है name the alloy which is made up of. Copper, zinc और टिन से बनने वाले एलॉय क्या है, मेटलर्जी चैप्टर में ही जाएँगे तो कुछ एलॉयज का डिस्क्रिप्शन होगा, उनमें कितने परसेंटेज में कौन-कौन से एलिमेंट पाए जाते हैं। तो अगर आपने बुक अपनी रीड की है, मेटलर्जी चैप्टर है, तो उसमें भाई देखो कॉपर, जिंक और टिन से जो एलॉय बनता है ब्रास। हिंदी में इसको पीतल भी कहा जाता है, अगर आपको पता हो तो। तो इसको क्या बोलते हैं? ब्रास। उसके बाद लेड और टिन से क्या बनता है? सोल्डर। सोल्डरिंग वायर होता है। कभी देखा होगा टीवी या कोई सर्किट वगैरह बनाने के लिए किसी मैकेनिक के पास गए होगे तो वो एक शोल्डर लिया रहता है, मतलब सोल्डरिंग आयरन, और उसमें एक वायर ऐसे टच करता है तो वायर गल करके उस पर चिपक जाता है, फिर वायर को इस तरीके से वो क्या कर देता है, अटैच कर देता है। तो वो जो वायर यूज करता है ना वो यही होता है सोल्डर। क्या होता है, इसका मेल्टिंग पॉइंट थोड़ा लो होता है, इसीलिए इस एलॉय को बनाया जाता है। ठीक है, इस एलॉय का यूज फ्यूज वायर में भी करते हैं। अगर आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा फ्यूज के बारे में तो फ्यूज वायर भी इसी सोल्डर का ही बनाया जाता है क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। ठीक है, Seema takes a blue crystalline salt P in the test tube. On heating it produce a white anhydrous powder. यार जो ये P है, अब ब्लू क्रिस्टलीन क्या होता है? ब्लू क्रिस्टलीन बच्चे बच्चे को पता है, पढ़ता चला आ रहा है, क्या होता है? कॉपर सल्फेट। तो यहाँ पे जो P होगा वो होगा कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट, जिसका फॉर्मूला क्या होगा? CuSO4। तो सीमा जो ली थी वो क्या था? Copper sulphate. जब कॉपर सल्फेट से आप उसको गर्म करते हो तो कॉपर सल्फेट का जो ब्लू कलर होता है वो बिकॉज ऑफ हाइड्रेटेड यानी वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन की वजह से होता है, यानी उसके अंदर फाइव एच टू ओ होता है। जब आप उसको गर्म करते हो तो वो फाइव एच टू ओ क्या होता है, वेपर में कन्वर्ट होकर के बाहर निकल जाता है, that is anhydrous copper sulphate हो जाता है। तो उसका कलर हो जाता है व्हाइट कलर। ठीक है, उसके बाद कह रहा है mention one observation when zinc is added to the solution of P. एक ऑब्जर्वेशन बताइए जब जिंक पी में एडेड होगा, तो जब जिंक पी में एडेड होगा तो क्या होगा, और state the colour of precipitate form when the barium chloride is added to solution of P. तो देखो जब जिंक सल्फेट में, यानी, अ, आप इसमें क्या कहते हैं, एक सेकेंड, जैसे कॉपर सल्फेट है, वन सेकेंड, जैसे कॉपर सल्फेट है सी यू एस ओ फोर, इसमें आपने क्या डाला, जिंक डाला, तो जिंक क्या करता है, सी यू को डिस्प्लेस कर देता है, यहाँ पर बना लेता है जेड एन एस ओ फोर और प्लस सी यू, इसका कलर होता है बेटा ब्लू, और जब ये बनता है तो ये होता है कलरलेस, कलरलेस, ठीक है, मतलब जिंक सल्फेट का कोई भी कलर नहीं होता है, तो जो आपका सोल्यूशन होता है वो बिकम्स कलरलेस हो जाता है। उसके बाद कह रहा है state the colour of precipitate form when the barium chloride is added to the P. जब कॉपर सल्फेट में बेरियम क्लोराइड डाला जाता है, जब कॉपर सल्फेट में बैरियम क्लोराइड यानी BaCl2 डाला जाता है तो ये एक्सचेंज कर लेते हैं किसका, आयंस का। तो ये बना लेता है BaSO4 और बना लेता है CuCl2। तो ये जो BaSO4 है इसका कलर होता है वाइट, वाइट PPT प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर जब BaSO4 बनेगा तो ये PPT बनाएगा और इस टाइप का रिएक्शन क्या कहलाता है, double displacement reaction. Double displacement reaction class ninth में पढ़ाया गया होगा, टाइप्स ऑफ रिएक्शन। और ये किस टाइप का रिएक्शन है, ये this is a displacement reaction, displacement reaction, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। समझ में आ रही बात? ठीक। Give reason, ethene undergoes addition reaction. भैया एथीन क्यों एडिशन रिएक्शन में जाता है? Because ethene is the unsaturated carbon which is allow the one bond should be break. भाई एथीन में दो डबल बॉन्ड होता है और एक डबल बॉन्ड को ब्रेक करके वो और एलिमेंट्स को ऐड कर सकता है। जिसके पास ट्रिपल बॉन्ड होगा वो और ज्यादा ऐड कर सकता है। तो जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं वो आपका एडिशन रिएक्शन में पार्ट ले सकते हैं, बिकॉज उनके पास जो ट्रिपल बॉन्ड और डबल बॉन्ड होता है वो क्या कर सकता है, वो ब्रेक होकर के कुछ नए एलिमेंट्स को जोड़ने की कैपेसिटी रखता है। Hydrocarbon can be used as a fuel. Hydrocarbon का क्या होता है, इसकी जो कैलोरिफिक वैल्यू होती है वो बहुत हाई होती है। अब कहोगे कैलोरिफिक वैल्यू क्या होती है सर? तो कैलोरिफिक वैल्यू ये होती है कि आप जब भी किसी चीज को जलाते हो तो उससे एक हीट एनर्जी प्रोवाइड होता है, और हीट एनर्जी जितने मात्रा में प्रोवाइड होता है, यानी जितने जूल आपको हीट एनर्जी या जितने कैलोरी आपको हीट एनर्जी प्रोवाइड होती है उसे हम उसका कैलोरिफिक वैल्यू कहते हैं। तो भाई जो आपका हाइड्रोकार्बन्स है इनकी कैलोरिफिक वैल्यू बहुत हाई होती है, इस वजह से इनको एज अ फ्यूल यूज किया जा सकता है और ये इजीली कंबस्टिबल है। भाई तुम आ, किसी भी हाइड्रोकार्बनिक गैस को जला दो, ब्यूटेन प्रोपेन बहुत इजीली जलेगा, मेथेन को जला दो बहुत इजीली जलेगा, पेट्रोल डीजल पेट्रोल मिट्टी का तेल यानी केरोसिन ऑयल, किसी को भी आप बर्न कीजिए बहुत इजीली आप उसको क्या कर सकते हो, बर्न कर सकते हो, इसलिए इनको फ्यूल की तरह यूज किया जाता है। ठीक है। Hydrogen chloride gas can not be collected over water. Hydrogen gas को कभी भी पानी के अंदर से कलेक्ट नहीं किया जाता, यानी अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से नहीं कलेक्ट किया जाता। क्यों? क्योंकि HCl is a highly soluble in water. क्योंकि जब HCl अगर पानी से होकर के गुजरेगा तो पानी में सॉल्यूबल हो जाएगा और पानी को बना देगा एसिड, यानी water turns to HCl, water turns to HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, क्योंकि HCl गैस जब वाटर के संपर्क में आता है, यानी वाटर से कनेक्ट होता है, तो वो बहुत तेजी से क्या होता है, वाटर में डिजॉल्व होता है। ठीक है, अगला है question number six, name the following the ore of zinc containing its sulphide. भाई जिंक का एक ओर बताइए जो उस सल्फाइड से कंटेन करता है, तो जिंक ब्लेंड। ठीक है, एक जिंक के एक ओर का नाम बताइए जो जिसमें जिंक सल्फाइड होता है, तो जिंक ब्लेंड ZnS, यही तो होता है एक और जिसमें क्या होता है, सल्फाइड होता है। The most commonly used oxide ore of aluminium, तो बॉक्साइट। बॉक्साइट एक ऐसा ओर है एल्यूमिनियम का जिसमें से एल्यूमिनियम को ज्यादातर एक्सट्रैक्ट करते हैं, यानी बॉक्साइट एक कॉमनली ओर है किसका, एल्यूमिनियम का, और इसका फॉर्मूला होता है A L two O three dot two H two O. तो ये क्या है, ऑक्साइड ओर है। कैसा है, ऑक्साइड, यानी इसमें ऑक्साइड ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। ठीक है, state one observation in the following cases. So अब देखो ये दोनों क्वेश्चन भी यार रट्टाफिकेशन ही है। मेटलर्जी तो पूरी रट्टाफिकेशन, आप मेटलर्जी रटोगे तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे। State one observation in the following cases. Sodium chloride, sodium is sodium chloride solution is added to the solution of lead nitrate. एक ऑब्जर्वेशन बताइए जब sodium chloride solution lead nitrate में ऐड किया जाता है तो भैया एक प्रेसिपिटेट मिलता है, किसका, लेड क्लोराइड का। किसका मिलता है, लेड क्लोराइड का। भाई सोडियम क्लोराइड को आपने डाला किसमें, लेड नाइट्रेट में, तो सोडियम नाइट्रेट बन जाएगा, लेड क्लोराइड बन जाएगा। लेड क्लोराइड एक क्या करता है, प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है, तो a precipitate of lead chloride and sodium nitrate is formed. तो सोडियम क्लोराइड और लेड नाइट्रेट का प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाएगा। उसके बाद कह रहा है barium chloride solution is added to solution of zinc sulphate. तो अभी तो बताया कि जब बैरियम क्लोराइड को कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डालते हैं तो क्या मिलता है, वाइट पीपीटी। तो यहाँ भी मैंने आंसर लिख दिया white PPT of BSO4 is formed. ठीक है, समझ में आई। तो ये क्वेश्चन देखो रिपीट हो गया, थोड़ा अलग ढंग से पूछा गया लेकिन रिपीट हो गया। ठीक है, आगे बात करते हैं। Copper sulphate solution is a electrolysed using copper electrode. Copper sulphate solution को कॉपर इलेक्ट्रोड के द्वारा क्या किया जा रहा है, इलेक्ट्रोलाइज किया जा रहा है। तो यहाँ पर एक एनोड और एक कैथोड, मान लो इसको मैंने किससे कनेक्ट किया, प्लस से, इसको मैंने कनेक्ट किया माइनस से। यहाँ पे हमने कॉपर सल्फेट सोल्यूशन रख दिया। ठीक है, कह रहा है which electrode is the oxidising electrode, कौन सा इलेक्ट्रोड ऑक्सीडाइजिंग इलेक्ट्रोड होता है। तो यार ऑक्सीडाइजिंग इलेक्ट्रोड कौन सा होगा, जहां पर आपका जो इलेक्ट्रॉन होगा वो गेन होगा, ठीक है, समझ रहे हो आप, सॉरी गेन कह रहा हूँ, लूज, ठीक है, जहाँ पर इलेक्ट्रॉन लूज किया जाएगा वो ऑक्सीडाइजिंग इलेक्ट्रोड होगा। तो जो एनोड होता है, अगर आपको याद हो तो एनोड पर कॉपर क्या करता है, Cu अपना दो इलेक्ट्रॉन निकाल करके क्या बना लेता है, Cu2 plus, और वो Cu2 plus ion कहाँ पे आ जाता है, इस सोल्यूशन में। तो यहाँ पर जो आपका ऑक्सीडाइजिंग इलेक्ट्रोड होगा वो होगा क्या, एनोड। क्या होगा भैया, anode. Anode is the oxidising electrode because of copper turns to Cu2 plus. Copper किसमें कन्वर्ट हो रहा है, Cu2 plus में कन्वर्ट हो रहा है। Write the equation for the reaction occurring at above electrode. कौन सा रिएक्शन इस इलेक्ट्रोड पर हो रहा है, तो भाई यही होगा और क्या, this is the reaction at this electrode, यानी एनोड पर यही रिएक्शन होगा, ठीक है। उसके बाद क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ, X है 287, Y है 282, are two elements. Using this information complete the following. इसमें दोनों में से कौन सा मेटेलिक एलिमेंट होगा, तो मेटेलिक एलिमेंट कौन सा होता है जिसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन हो, तो भाई इसके में दो है, तो भाई आपका जो ये मेटेलिक एलिमेंट होगा that is Y. Metal atom tends to have a maximum number of 8 electrons in the outermost shell. यार मेटल हो कि नॉन मेटल हो या कोई भी हो, अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिट में वो 8 ही इलेक्ट्रॉन रखना चाहेगा, ठीक है। इन दोनों में से रिड्यूसिंग एजेंट कौन होगा? अब रिड्यूसिंग एजेंट कौन होता है, जो इलेक्ट्रॉन को क्या करे, गेन करे, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन गेन हो। तो भाई ये बताओ कि आपका जो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, जिस जो इलेक्ट्रॉन गेन करवाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट। तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट आपका हो जाएगा कौन, एक्स, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, सॉरी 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 सॉरी, जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, तो Y is the reducing agent. Y क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, जो इलेक्ट्रॉन को प्रोवाइड करेगा वो रिड्यूसिंग एजेंट होगा। तो इलेक्ट्रॉन को प्रोवाइड करने वाला ये है, क्योंकि Y अपना दो इलेक्ट्रॉन इस X को दे देगा, तो यहाँ पर Y क्या होगा, एक रिड्यूसिंग एजेंट होगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 में। कह रहा है the empirical formula of an organic compound is C three, एक नया पेज ले लेते हैं, C three C three H C three H four N C three H four N ये बेटा इंपीरिकल फॉर्मूला है। उसके बाद क्या कह रहा है, its molecular weight is 108। Molecular weight इसका कितना है, 108 है, ठीक है। तो find the amount of carbon in 1 mole of the compound, show all the steps involve. कह रहा है find the amount of carbon in 1 mole of the compound. तो एक मोल में कितने कार्बन एटम होंगे, मतलब 1 mole, find the amount of carbon, carbon का अमाउंट बताइए एक मोल में। तो ऑब्वियस सी बात है, देखो सी थ्री, पहले तो इसका एटॉम, रिलेटिव एटॉमिक मास निकालेंगे, तो three into twelve plus four into one plus fourteen, तो हो जाएगा थर्टी सिक्स प्लस चार प्लस चौदह, कितना हो जाएगा चौदह अट्ठारह नहीं चालीस, चालीस हो जाएगा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर हो गया। अगर आप 108 में 54 का डिवाइड करते हो तो आएगा 2, that is N is equals to आपको क्या मिल गया, 2 मिल गया। तो एन अगर 2 मिल गया तो यहाँ पर एन से मल्टीप्लाई करो तो आपका जो एटॉमिक, एटॉमिक नहीं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा आपका that is C six H eight N two, मतलब भाई 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। This is the molecular formula. अब कह रहा है हमको बताइए कि कार्बन का क्या अमाउंट प्रेजेंट है। भाई 108 ग्राम, 108 ग्राम आपने लिया है तो 108 ग्राम 1 मोल कहलाएगा। अब इसमें देखेंगे अगर आप यहाँ पर, तो जो कार्बन का प्रेजेंटेशन है 36 ग्राम अगर कार्बन है, अब इसका 2 डबल ले लेंगे कितना हो जाएगा 72, यानी 72 ग्राम कार्बन है, यानी 72 gram of carbon, 72 gram of carbon present, present in 108 gram of this compound. यानी आपका जो कार्बन है, भाई ये तो एम्पिरिकल फॉर्मूला था, पहले इसका रिलेटिव एटॉमिक मास कैलकुलेट किया 54 आया, 108 ग्राम में डिवाइड किया 2 आ गया आपका एन, जब एन से इसमें मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। अब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में अगर आप फिर से देखेंगे तो कार्बन हो जाएगा 72, तो यानी 108 ग्राम अगर ये कंपाउंड लिया जाएगा तो उसमें 72 ग्राम सिर्फ कार्बन होगा, ठीक है, 72 ग्राम सिर्फ क्या होगा, कार्बन होगा। तो यही तो पूछ रहा है, find the amount of carbon in 1 mole of the compound. तो इसके एक मोल में 72 ग्राम कार्बन होगा, खत्म बात, सिंपल सी बात है, ठीक है।
Mahesh prepared a basic solution X that has pH seven. Mahesh क्या करता है, एक बेसिक सोल्यूशन बनाता है जिसका पीएच सेवन है। How will the pH of solution X changes on addition of the following? Hydrochloric acid. अगर उसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला गया तो भाई हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या होता है, उसका पीएच कम होता है। तो जब भी किसी सोल्यूशन में हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालोगे तो उसका पीएच क्या होगा, पीएच रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, तो उसका पीएच क्या होगा, पीएच रिड्यूस कर जाएगा। उसके बाद अगर बेसिक सोल्यूशन डालोगे तो पीएच क्या होगा, इंक्रीज कर जाएगा। पीएच क्या होगा भैया, इंक्रीज कर जाएगा। सिंपल सी बात है। The atomic number of an element is 15, to which group will this element belongs to? कह रहा है एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर 15 है, तो चलो भाई 2 8 5, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में 5 इलेक्ट्रॉन, तो अगर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन तो फर्स्ट ग्रुप, दो इलेक्ट्रॉन तो सेकंड ग्रुप, तीन इलेक्ट्रॉन तो थर्टींथ ग्रुप, फोर इलेक्ट्रॉन तो फोर्टींथ ग्रुप और फाइव इलेक्ट्रॉन तो फिफ्टींथ ग्रुप। समझ में आ रही है? अब पीरियड पूछा होता तो 1 2 3, third period, third period fifteenth group. Electronic configuration कर देंगे। स्टेप यही होगा कि अगर एटॉमिक नंबर दिया होगा तो आपको सीधा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है। लास्ट आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन आए उसके अकॉर्डिंग आपको नंबर ऑफ ग्रुप्स कैलकुलेट कर लेना है। एक इलेक्ट्रॉन आया तो फर्स्ट ग्रुप, दो इलेक्ट्रॉन आया तो सेकंड ग्रुप, तीन इलेक्ट्रॉन आया तो थर्टींथ ग्रुप, फोर इलेक्ट्रॉन आया तो फोर्टींथ ग्रुप, फाइव इलेक्ट्रॉन आया तो फिफ्टींथ ग्रुप, सिक्स इलेक्ट्रॉन आया तो सिक्सटींथ ग्रुप, सेवन इलेक्ट्रॉन आया तो सेवनटींथ ग्रुप और एट इलेक्ट्रॉन आया तो एटीन्थ ग्रुप। सिंपल सी बात है, कैलकुलेशन बहुत इजी है। अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो पेपर में कोई दम नहीं होता है। ठीक है, पेपर टफ और हार्ड का सिर्फ एक ही क्राइटेरिया है, अगर आपको पेपर आ रहा है तो आसान है, नहीं आ रहा है तो कठिन है। ठीक है, टफ पेपर उन वही होते हैं जो किसी को नहीं आते। ठीक है, और टफ पेपर और इजी पेपर का क्राइटेरिया क्या है, अगर आपको सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं तो आपको होगा अरे बहुत इजी पेपर है, अगर आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है आपको बहुत टफ पेपर है। हो सकता है वही टफ पेपर किसी और के लिए इजी हो, क्यों? क्योंकि उसको क्वेश्चन आ रहे हैं। तो टफनेस और इजीनेस का कोई क्राइटेरिया नहीं होता कि ये पेपर आसान है ये पेपर टफ है। सिंपल सी बात है, क्वेश्चन आ रहे हैं तो टफ आसान है और तो क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो टफ है, सिंपल सी बात है। और देखो पेपर को इजी बनाना ये आपके हाथ में, ठीक है। टाइम बहुत ही क्रूशियल होता है एट एग्जाम टाइम, मतलब बहुत ही क्रूशियल तरीके से आप टाइम को मैनेज करते हो। आप साल भर नहीं पढ़ते हो कि अभी तो BoardExams है, अभी तो BoardExams है, अभी तो BoardExams है, अभी तो BoardExams है, टाइम आ जाएगा। जब एग्जाम करीब आता है तब आप इकट्ठे मेहनत करना शुरू करते हो, एग्जाम मतलब इतना इतना पढ़ना शुरू कर। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि उस समय आपको डर नहीं होता कि BoardExams है। शुरुआत में आपको इतना डर नहीं होता, अभी सोचते हो बहुत टाइम है, कर लेंगे कर लेंगे कर, human tendency, this is a human tendency और कुछ नहीं है। लेकिन जितना टाइम आप स्टार्टिंग में वेस्ट करते हो ना, अगर उतना टाइम आप चीज़ों को, कॉन्सेप्ट को यूज अच्छे से दिमाग में बैठाने में यूज़ कर लो, तो लास्ट में आपको इतनी मेहनत ना करना पड़े और लास्ट में आपको इतना डिमोटिवेटेड भी फील नहीं होगा और लास्ट में आपके ऊपर इतना ज़्यादा भार नहीं आएगा जो भार पहले आता है, मतलब लास्ट में आता है। और लास्ट में इतने ढेर सारे सब्जेक्ट्स, सबके सिलेबस कंटेन करना, आप इन सब में इतना परेशान हो जाते हो कि आप कहते हो अरे यार बहुत टफ है भाई हाई स्कूल तो। तो ऐसा नहीं है, टफ नहीं है, आपने टाइम को यूटिलाइज ही कहाँ किया। आपको मिला था बारह महीने, आपने यूटिलाइज किए सिर्फ तीन महीने, नौ महीने तो आपने मज़ा किया है, ठीक है। तो भाई तीन महीने, जब बारह महीने का काम, ट्वेल्थ मंथ का काम आप थ्री मंथ में करोगे तो ऑब्वियस सी बात है हार्ड हो जाएगा। अगर आप, मैं कहता हूँ ट्वेल्व मंथ का काम आप टेन मंथ में करो, नाइन मंथ में करो, एट्थ मंथ में करो, हम कहते हैं सेवन मंथ में करो, तब भी इतना हार्ड नहीं लगेगा। आप कहाँ पे आते हो? तीन महीने लास्ट के प्री बोर्ड के पहले से लगते हो, प्री बोर्ड खराब गया और टेंशन, जनवरी में और टेंशन, अरे यार अगले महीने तो पेपर है, अब प्री बोर्ड भी खराब हो गया, रिजल्ट भी अच्छा नहीं आया, इसका मतलब मेरा कुछ तैयार नहीं हो गया, अब इसी टेंशन में आदमी परेशान, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिए, अभी टाइम है, अभी से पढ़ना शुरू कर देंगे, अभी भी बहुत समय है। अगर आज से भी पढ़ना स्टार्ट कर दिया तो नाइन्टी परसेंट के ऊपर आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी बोलते रहा हूँ, ठीक है। लेकिन बस पढ़िए, पढ़ेंगे तभी कुछ होगा। चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन है आपका।
8.2 gram of calcium nitrate is decomposed by heating according to the equation. तो पहले इस इक्वेशन को एक न्यू पेज पे ले लेंगे, ठीक है। ये कैल्शियम नाइट्रेट है। सबसे पहले तो आप इसका क्या करेंगे, मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करेंगे। टू इंटू कैल्शियम का होता है बेटा फोर्टी प्लस नाइट्रोजन का हो गया चौदह प्लस ऑक्सीजन का हो गया three into sixteen into two, तो हो जाएगा two forty plus fourteen plus forty eight into two, तो हो गया आपका two into forty plus आठ चार बारह और एक पाँच, यानी आठ चार बारह पाँच एक यानी पैंसठ, नहीं सॉरी बासठ इंटू टू मतलब one twenty four, one twenty four into four हो जाएगा आपका वन सिक्सटी फोर इंटू टू करोगे आठ, तीन सौ अट्ठाईस। तो तीन सौ अट्ठाईस ग्राम आपने क्या यूज किया? कैल्शियम नाइट्रेट। बनाया कितना भाई साहब? Two into forty plus sixteen, forty plus sixteen तो हो गया आपका fifty six into two, that is छः दूनी बारह, टू फाइव ज़ा टेन, इलेवन, एक सौ बारह ग्राम। तो भाई अगर आप तीन सौ अट्ठाईस ग्राम सी ए कैल्शियम नाइट्रेट यूज कर रहे हो तो एक सौ बारह ग्राम कैल्शियम ऑक्साइड बन रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे यूनिटरी मेथड आप यूज करेंगे। Three twenty eight gram forms one hundred twelve gram of C A O. तो वन ग्राम कितना कंटेन करेगा बेटा? एक सौ बारह अपॉइंट थ्री ट्वेंटी एट। और एट पॉइंट टू ग्राम कितना करेगा? एक सौ बारह अपॉइंट थ्री ट्वेंटी एट इंटू एट पॉइंट टू। ठीक है, तो यही तो कह रहा है ये eight point two gram of calcium nitrate को डिकम्पोज किया गया। Calculate the following volume of nitrogen. अच्छा पहला वॉल्यूम था, सॉरी मैंने मुझे लगा पहला मास पूछ रहा है। तो पहला कह रहा है मास ऑफ कैल्शियम ऑक्साइड। तो बेटा mass of calcium oxide form जो करेगा वो यही होगा जो यहाँ पर आपका आएगा, जो भी आए सिंपली आप इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा। अब इतना पॉसिबल नहीं है तुरंत कैलकुलेट करना, ठीक है, मुझे थोड़ा कैलकुलेटर का यूज़ करना पड़ेगा तभी हो पाएगा जल्दी से, ठीक। अगर मैं कैलकुलेट करने पे आया तो आप भाग जाओगे वीडियो छोड़ के, है ना, <laughs> तो इसलिए कैलकुलेट कर लीजिएगा। अब कह रहा है volume of nitrogen dioxide obtained at S T P. तो बेटा देखो यहाँ पर वॉल्यूम क्या होगा भाई, जब आपने तीन सौ अट्ठाईस ग्राम कैल्शियम नाइट्रेट यूज किया तो N O two four into twenty two point four litre आपका एन ओ टू बना। भाई एन ओ टू का एक मॉलिक्यूल अगर बनता तो उसका वॉल्यूम होता twenty two point four litre S T P, क्योंकि किसी भी चीज़ का एक मोल का जो वॉल्यूम होता है एस टी पी पे वो ट्वेंटी टू पॉइंट फोर होता है। तो यहाँ फोर मॉलिक्यूल बन रहा है तो फोर इंटू ट्वेंटी टू, तो एक ग्राम में कितना हो जाएगा भाई? Four into twenty two point four upon three twenty eight. और 8.2 ग्राम में कितना हो जाएगा? That is four into twenty two point four upon three twenty eight into eight point two. अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो कितने लीटर आपका नाइट्रोजन बनेगा ये भी आ जाएगा, ठीक है। How much litre of NO2 use आपका बनेगा, इसका आंसर इसके बाद आ जाएगा। अगर आपको थोड़ा सा जल्दी चाहिए तो चलो मैं कैलकुलेट करके बता देता हूँ, दो मिनट समय दीजिएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा एक सौ बारह into eight point two divided by three twenty eight, एक सौ बारह into eight point two divided by three twenty eight, two point eight. तो यहाँ आंसर हो जाएगा कितना? This is your answer, that is 2.8 gram of C O two, C A O, sorry, calcium oxide is formed. और यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो हो जाएगा four into twenty two point four into eight point two divided by three twenty eight, that is two point two four litre of NO2 ये फॉर्म्ड होगा, ठीक है। सिंपल सी बात बेटा। चले नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है।
आगे बात करते हैं।
कहाँ गया ये, ठीक है। स्टेट गिविंग रीजन इफ, कह रहा है zinc and aluminium can be distinguished by heating the metal powder with concentrated sodium hydroxide solution. बताइए कि क्या जिंक और एल्यूमिनियम को हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, यानी अलग-अलग पता कर सकते हैं जब उसको मैं हीट करूं किसके, किसी मेटल पाउडर के साथ और कंसंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। तो भाई आंसर है नो। जिंक और एल्यूमिनियम को हम डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हैं क्योंकि दोनों ही मेटल पाउडर और कंसंट्रेटेड एल्कलीज के साथ सॉल्युबल सोडियम सॉल्ट बनाते हैं एंड हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, तो दोनों सेम टाइप की रिएक्शन देते हैं, इसलिए हम इसको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते कि what is the given substance, zinc और एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम भी वैसा ही रिएक्शन देता है और जिंक भी वैसा ही रिएक्शन देता है, तो ये डिस्टिंग्विश नहीं होगा। उसके बाद कह रहा है क्या आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कैल्शियम नाइट्रेट और लेड नाइट्रेट को जब उसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड डाला जाएगा, तो कहेंगे यस। क्यों? क्योंकि अमोनियम हाइड्रोक्साइड जब लेड नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करता है तो एक चौकी वाइट पीपीटी बनाता है, जो क्या होता है पीबीओएच का होल ट्वाइस, यानी लेड हाइड्रोक्साइड। लेकिन कोई भी पीपीटी ऑब्जर्व नहीं होती है जब सी ए एन ओ थ्री का होल ट्वाइस यानी कैल्शियम नाइट्रेट जब रिएक्ट करता है किसके साथ, आपका अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो कोई पीपीटी फॉर्म नहीं होता। तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ अब दो सब्सटेंस आपको दिया है, पहले अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ आपने कैल्शियम नाइट्रेट को बनाया, कोई पीपीटी नहीं आई, आप मान गए कि भाई कैल्शियम नाइट्रेट है। दूसरा डाला, उस वाइट पीपीटी आ गई, तो इसका मतलब वो क्या होगा, वो लेड नाइट्रेट होगा। तो दोनों को मैंने डिस्टिंग्विश कर लिया। Draw the electron dot diagram of hydronium ion. तो भाई इलेक्ट्रॉन डॉट हाइड्रोनियम आयन का क्या होगा, देखो इधर एक ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये ब्लू कलर के इलेक्ट्रॉन्स आपके ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन है। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन यहाँ पर देखो एक हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन आपस में शेयर करके यहाँ पर क्या बनाया है, एच टू ओ मॉलिक्यूल बनाया, यानी हाइड्रोजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन। सिंपल सी बात अगर देखा जाए तो ऑक्सीजन इधर हाइड्रोजन इधर हाइड्रोजन, ये है मामला। अब एक H प्लस आयन आया, इसके पास ले दे के केवल एक इलेक्ट्रॉन बेचारे के पास, वो भी दे के बैठा है किसी को, ठीक है, तो इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। अब इसको अगर स्टेबल होना है तो इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ऑक्सीजन के पास भाई दो चार इलेक्ट्रॉन खाली था, तो ऑक्सीजन ने कहा चलो भाई दो ठो हम तुम्हारे साथ शेयर कर लेते हैं और हम बना लेते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो ये अपना दो ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा। यहाँ पर हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन है, बट ये वाला हाइड्रोजन अपना एक भी इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं किया है, यहाँ दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के हैं, और इस तरीके से आपका क्या फॉर्म हुआ, हाइड्रोनियम आयन फॉर्म हुआ। सिंपल सा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है ये। उसके बाद कह रहा है give the balance chemical equation for the following. कह रहा है laboratory preparation of ethyne from calcium carbide. भाई लेबोरेटरी प्रिपरेशन ऑफ एथाइन, तो यहाँ पे देखो C A C two calcium carbide H two O के साथ रिएक्ट करेंगे, क्या बना देगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस और सी टू एच टू। तो ये लेबोरेटरी प्रिपरेशन का है, सिर्फ बैलेंस केमिकल इक्वेशन देना है आपको और कुछ नहीं। उसके बाद कह रहा है conversion of acetic acid to ethyl acetate. भाई ये है आपका क्या, acetic acid three H three C O O H, इसको अल्कोहल के साथ रिएक्ट कर देंगे C two H five O H, तो क्या होगा, यहां से बॉन्ड ब्रेक होगा, ये H प्लस बाहर आएगा और सी ओ ओ माइनस बाहर आएगा। उसके बाद ये पूरा सी टू एच फाइव में से एक ओ एच बाहर आ जाएगा, वो ओ एच और ये H मिल करके एच टू ओ बना लेंगे, और जो सी टू एच फाइव है वो जाके यहाँ ऐड होगा और क्या बनाएगा, C H three C O O C two H five. इसे बोलते हैं बेटा, इसे बोलते हैं ethyl acetate, ethyl acetate. Laboratory preparation of nitric acid, तो laboratory preparation of nitric acid क्या होता है, पहले के एन ओ थ्री लेते हैं, पोटेशियम नाइट्रेट, और उसको एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करवा देते हैं, बन जाता है के एच एस ओ फोर।
और साथ में बनता है क्या, एच एन ओ थ्री। तो नाइट्रिक एसिड इस तरीके से बन जाता है। उसके बाद कह रहा है identify the following substance. An alkaline gas which produces dense white fumes when react with HCl gas. NH3 gas को जब HCl गैस के पास लेके आते हैं तो एक वाइट फ्यूम निकलता है, वाइट कलर का धुआं निकलता है, तो ये NH3 होगा, ठीक है। और आपने बोल पढ़ा भी होगा कि दो गैसेज हैं जो आपस में मिल करके एक सॉलिड बनाते हैं, like NH3 plus HCl is equals to NH4Cl। तो NH3 और HCl जब मिलते हैं, ये गैसियस हैं बट मिल करके क्या बना लेते हैं, NH4Cl, मतलब दो गैस मिल करके एक सॉलिड बनाता है। The anion present in the salt which produces a gas with the smell of rotten egg when reacted with dilute HCl. Rotten egg smell किसकी होती है भाई? H2S गैस की, हाइड्रोजन सल्फाइड की। तो हाइड्रोजन सल्फाइड कब बनेगा? जब कोई ऐसा सॉल्ट लेंगे जो सल्फाइड होगा, तो यहाँ आयरन सल्फाइड लेंगे और जब इसको क्या करेंगे, रिएक्ट करवाएँगे किसके साथ, सॉल्ट के साथ, तो एक एनायन प्रेजेंट होगा जिसका स्मेल क्या होगा, रोटेन एग की तरह इसका स्मेल होगा। The particles present in strong electrolyte, जो पार्टिकल प्रेजेंट होता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में वो क्या होते हैं भाई, आयंस प्रेजेंट होते हैं। ऐसा तो है नहीं कि इल-, अ, क्या कहते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में कुछ और प्रेजेंट होगा और वीक इलेक्ट्रोलाइट में कुछ और प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो सभी, चाहे वीक इलेक्ट्रोलाइट हो चाहे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हो, दोनों में आयन ही प्रेजेंट होते हैं। आयंस क्या करते हैं, ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में, और वीक इलेक्ट्रोलाइट में आयंस क्या होते हैं, थोड़ा कम अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, बस और कुछ नहीं। उसके बाद आपका ये पेपर ख़त्म हो जाता है स्पेसिमेन। इस पेपर का पूरा सोल्यूशन आपको मिल चुका है। अब आपको सिर्फ क्या करना है, आपको इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, देखना है और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहना है। आगे चल करके लास्ट के पाँच से छः साल के बोर्ड के सॉल्यूशंस आपको इस चैनल पे प्री बोर्ड के पहले मिल जाएँगे। तो इस चैनल को तुरंत लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ यानी अपने स्कूल में दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि इस तरीके का सोल्यूशन अपलोडेड नहीं है यूट्यूब पे। मैंने देखा है, मैंने बहुत रिसर्च किया और मैंने देखा कि किसी भी चीज़ कहीं भी इस लेवल का अपलोड, अपलोड नहीं किया गया है, मतलब इतना समझा करके, इतना सब कुछ बता करके इस तरीके का अपलोड नहीं किया गया है। बहुत सिंपल सिंपल सीधा सीधा आंसर वगैरह यहाँ पे इतना समझा करके कहीं कोई भी अपलोड नहीं किया। तो इसलिए आपको अगर आप पिछले पाँच छः साल के सॉल्यूशंस चाहिए तो आप इस चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि जब आप शेयर करते हो, आप सब्सक्राइब करते हो, ज़्यादा लोग देखते हैं, तो हमारी भी अंदर से इच्छा होती है कि आपको बेटर प्रोवाइड करें, आपको अच्छा प्रोवाइड करें।
एक हमें भी मोटिवेशन मिलता है। तो हम आपके लिए इतना काम कर रहे हैं तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप हमको मोटिवेटेड रखें, और मुझे उम्मीद है आप पूरी तरीके से मोटिवेटेड रखेंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको करना ही क्या है, सिर्फ एक शेयर और एक सब्सक्राइब और एक लाइक, कुछ कमेंट्स, बस, और क्या ही करेंगे आप। ठीक है, तो थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।